नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज साप्ताहिक 22 जुलाई 2020 के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे वो आपसे डिस्कस करेंगे। तो आपको पता है कि हर सप्ताह हम गिरिराज साप्ताहिक जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं उसकी वीडियो लेके आते हैं, ताकि आपका जो एच पी जी के के साथ साथ आपका जो करंट अफेयर है वो भी आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए परफेक्ट हो जाए। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और ध्यान से देखें। जो नए हैं वो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। अगर किसी भी पर्सन को इस वीडियो का ऑनलाइन टेस्ट देना है तो आपको एक लिंक दिया जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके भी अपना evaluation करके इस ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज साप्ताहिक 22 जुलाई 2020 के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वो आपसे डिस्कस करेंगे। अगर इस पत्रिका को आप छः महीने से लगातार फॉलो करेंगे तो आपका एच पी जी के के साथ जो एच पी करंट अफेयर है वो भी परफेक्ट हो जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और ध्यान से देखें। ये रहा पहला क्वेश्चन। 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक आपातकाल के दौरान लोकतंत्र की सुरक्षा और लोगों के मौलिक अधिकारों के लिए आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था अधिनियम मीसा और DIR defence of India rule के तहत 1 से 15 दिनों तक कैद में रहे लोगों को प्रतिमाह कितने रुपए की राशि दी जाएगी? तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, राइट आंसर आपको बताना है। 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक जो 15 दिन की अवधि तक जेल में रहे थे उन्हें कितने रुपए प्रतिमाह दिए जाएंगे? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताना है। तो उन्हें दिए जाएंगे 8000 रुपये प्रतिमाह। 8000 रुपये प्रतिमाह की राशि दी जाएगी जो 15 दिन की अवधि तक जेलों में रहे थे। कब से लेकर कब तक उसके बारे में भी आपको बता दिया है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक आपातकाल के दौरान लोकतंत्र की सुरक्षा और लोगों के मौलिक अधिकारों के लिए आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था अधिनियम मीसा और DIR defence of India rule के तहत 15 दिनों की अवधि से अधिक, अब बात हो रही है 15 दिनों की अवधि से अधिक जो लोग कैद में रहे थे उन्हें कितने रुपए की राशि दी जाएगी हर माह। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ध्यान से क्वेश्चन को समझे। ऐसे क्वेश्चन आपके एचएस और अलाइड में पूछे जाएंगे। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताना है।
आठ हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, तो उन्हें बारह हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी जो पंद्रह दिनों की अवधि से अधिक जेलों में रहे थे उन्हें प्रतिमाह बारह हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। ये रहा next क्वेश्चन। Active active case finding अभियान के तहत आशा कार्यकर्ताओं को मार्च, अप्रैल, मई, जून माह के दौरान हर माह रुपए कितने रुपए की राशि प्रदान की गई है? एक्टिव केस डिफाइंडिंग डिफाइंडिंग अभियान के तहत जो आशा वर्कर थी उन्हें अप्रैल, मई, जून माह के दौरान हर माह कितने रुपए की राशि प्रदान की गई है? जो कैबिनेट में एक डिसीजन ले गए थे, जो आशा वर्कर उन्होंने घर घर जाके जितने भी आपके कोरोना के केस खोजे थे और घर जाके उन्होंने मास्क वगैरह बांटे थे, तो उन्हें कितने रुपए की राशि दी जाएगी? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, यहाँ से आपको राइट आंसर बताना है। यहाँ से आपके जो एच पी जी के एंड जो एच पी करंट अफेयर है वो परफेक्ट हो जाएगा अगर आप इस पत्रिका को छः मंथ तक लगातार फॉलो करते हैं तो। तो इसका राइट आंसर है एक हज़ार रुपये की उन्हें राशि दी जा रही है मार्च, अप्रैल माह और जून माह के दौरान जो घर घर जाके उन्होंने जो कोरोना केस डिफाइंडिंग किए थे, तो इसके तहत उन्हें एक हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश में लगभग कितनी आशा कार्यकर्ता अपनी सेवाएं दे रही हैं? हिमाचल प्रदेश में लगभग कितनी आशा कार्यकर्ता अपनी सेवाएं दे रहे हैं? तो ये जितने भी डाटा आपको मैं बता रहा हूँ आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो कई बार जो कि कितनी आशाएं वर्कर थी वो काम कर रही थी, तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो चार ऑप्शन आपको दिए हैं, राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा ए ऑप्शन इज राइट, सात हज़ार आठ सौ बयालीस जो आशा वर्कर हिमाचल प्रदेश में वो अपनी सेवाएं दे रही हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना कब शुरू की गई थी? तो दो दिन पहले भी हम इसके क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो चार ऑप्शन आपको दिए हैं, राइट आंसर आपको बताना है। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना कब शुरू हुई थी? तो स्वावलंबन से जितने भी आपके जो भी मुख्यमंत्री द्वारा योजनाएं चलाई गई हैं उन्हें आप अच्छे से पढ़ लें, आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो इसकी शुरुआत हुई थी 2018 और 19 में इसकी शुरुआत हुई थी। हिमाचल प्रदेश मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना की शुरुआत हिमाचल प्रदेश में की गई थी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। दीनदयाल पंचायत सशक्तिकरण योजना के तहत ब्लॉक, जिला व परिषद की देश भर में हुई स्पर्धा में प्रथम स्थान किसे दिया गया है? दीनदयाल पंचायत सशक्तिकरण योजना, पहले तो आप योजना को याद रखिए, इसे देश भर में कौन सा स्थान मिला है, प्रथम स्थान किस जिले को दिए गए हैं, तो यहाँ से राइट आंसर आपको बताना है।
चंबा, ऊना, हमीरपुर, सोलन। तो ये क्वेश्चन हम पहले भी करंट अफेयर की वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो हमीरपुर जिले को देश भर में प्रथम स्थान मिला है दीनदयाल दीनदयाल पंचायत सशक्तिकरण योजना के तहत। तो ये करंट अफेयर का बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, पहाड़ी बाबा कांशीराम की जयंती कब मनाई जाती है? पहाड़ी बाबा कांशीराम की जयंती कब मनाई जाती है? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, राइट आंसर आपको बताना है। और आप मुझे ये बताएं कि पहाड़ी बाबा कांशीराम को ये नाम किसने दिया था? पहाड़ी बाबा कांशीराम को ये नाम किसने दिया था? आप मुझे इसका भी राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर है 11 जुलाई को पहाड़ी बाबा कांशीराम की जयंती मनाई जाती है और उन्हें ये नाम शिमला में दिया गया था। किसने दिया था आप मुझे कमेंट में बताएं। ये रहा next क्वेश्चन, Bhanupalli Bilaspur Manali Leh railway line की लंबाई कितनी है? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, ये क्वेश्चन हम करंट अफेयर की वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं। Bhanupalli Bilaspur Manali Leh railway line की लंबाई कितनी है? तो इसका राइट आंसर होगा 475 किलोमीटर इसकी लंबाई है। भानुपल्ली बिलासपुर मनाली रे, रे रेलवे लाइन जो बन रही है उसकी लंबाई कितनी होगी? 475 किलोमीटर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊंची railway line Bhanupalli Bilaspur Manali Leh railway line पर कितने स्टेशन रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे? तो चार ऑप्शन आपको दिए हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। वीडियो को अंत तक देखें, स्किप ना करें। विश्व की सबसे ऊंची रेलवे लाइन जो बन रही है भानुपल्ली बिलासपुर मनाली रे रेलवे लाइन पे कितने रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे? तो वो बनाए जाएंगे थर्टी, तीस रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे। 475 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में आत्मा परियोजना के माध्यम से बड़े पैमाने पर प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है? किस जिले में आत्मा, पहले तो आप परियोजना का नाम याद रखिए, आत्मा परियोजना। किस जिले में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है? शिमला, कुल्लू, किन्नौर, चंबा। तो इसका राइट आंसर होगा कुल्लू। कुल्लू में जो पशुओं का जो गोबर होता है और जो हर प्रकार की वहाँ जो किस्में जो खेती की जाती है उसमें हर प्रकार की जो कीड़े मकोड़े लगते हैं, जो फसल बर्बाद होती है, उनके ऊपर उन्होंने एक रिसर्च अभियान किया है। तो ऐसे पशु के गोबर जो मलमूत्र के द्वारा जो औषधियाँ बनाई जा रही हैं उनके ऊपर ये प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि उनकी फसल बर्बाद ना हो। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबा का मिंजर मेला श्रावण मास को कौन से रविवार को शुरू होता है? तो पहले तो आप याद रखिए चंबा में जो मिंजर मेला मनाया जाता है वो श्रावण मास को मनाया जाता है। कौन से रविवार को शुरू होता है?
चंबा का मिंजर मेला श्रावण मास को कौन से रविवार को शुरू होता है? तो इस बार कोरोना के चलते ये मेला नहीं हो पाया है, तो कौन से रविवार को शुरू होता है? तो ये होता है दूसरे रविवार को शुरू होता है, एक सप्ताह तक ये मेला चलता है। चंबा का मिंजर मेला बहुत ही फेमस है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का से दर्जा मिला हुआ है। तो दूसरे रविवार को ये मेला मनाया जाता है। और आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि चंबा जिले में कौन से जो देवता की पूजा होती है, तो वरुण देवता की पूजा होती है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कुंजड़ी मल्हार किस जिले का लोकगीत है? तो यहाँ से आपको बताना कि जो कुंजड़ी मल्हार है वो किस जिले का लोकगीत है। कुंजड़ी मल्हार किस जिले का लोकगीत है? शिमला, चंबा, कुल्लू, किन्नौर। चार ऑप्शन आपको दिए हैं, राइट आंसर आपको बताना है। कुंजड़ी मल्हार किस जिले का लोकगीत है? तो ये आपके चंबा में। जब भी चंबा में मिंजर मेला शुरू होता है तो जो पहली सांस्कृतिक संस्था संध्या होती है, तो ये इनके जो गाने गाए जाते हैं वो बरसात के टाइम जब चंबा में मिंजर मेला शुरू होता है तब गाए जाते हैं चंबा में कुंजड़ी मल्हार। तो इनकी जो पहली नाइट होती है जो इन्हें दिया जाता है, पहले गाने का मौका इन्हीं को दिया जाता है। उसके बाद जितनी आपकी स्टार नाइटें होती हैं वो चलती हैं, पहले इनके द्वारा गाना गाया जाता है कुंजड़ी मल्हार। आधा घंटा तक इनकी सांस्कृतिक संस्था संस्था चलती है, संध्या चलती है। उसके बाद जितने भी आपके लोकगीत कार्यक्रम होते हैं वो गाए जाते हैं। तो कुंजड़ी मल्हार आप याद रखें, चंबा में दूसरे रविवार को मिंजर मेला मनाया जाता है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जितने भी आपकी स्थापना हुई है ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे स्थापना से। हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? तो इसमें से आपको राइट आंसर बताना है। तो इसकी स्थापना हुई थी 1972 में। किसकी? पर्यटन विकास निगम की स्थापना हुई थी 1972 में। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, यमुना नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में जरूर बनेंगे और मैं वीडियो के माध्यम से आपको पहले बता चुका हूँ। यमुना नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? जो यमुना नदी है उसका उद्गम स्थल कहाँ से होता है? तो B A option is right, Kalind पर्वत यमुनोत्री। अगर जो मानसरोवर की बात करें तो मानसरोवर किस किसका उद्गम स्थल है? सतलुज का। रोहतांग दर्रे से किसका उद्गम स्थल होता है? तो वो होता है आपका ब्यास। बड़ा बंगाल किसका उद्गम स्थल है? रावी नदी का। तो यहाँ से चार पांच क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए। आने वाले, आशा करता हूँ कि आने वाले एग्जाम में आपको इस तरह के क्वेश्चन में कोई दिक्कत ना आए। कालिंद पर्वत यमुना, मानसरोवर सतलुज, रोहतांग दर्रा ब्यास, बड़ा बंगाल रावी।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रखेरनी दर्रा कहाँ पर है और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो मैं इस क्वेश्चन को पहले भी डिस्कस कर चुके हैं हम इस वीडियो के माध्यम से, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। चंद्रखेरनी दर्रा पहले तो ये कुल्लू जिले में स्थित है। अगर इसकी हाइट पूछी जाए तो आपको वो बतानी है। तो इसकी हाइट है 3600 मीटर इसकी हाइट है और कुल्लू जिले में ये स्थित है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, गड़ासरू झील कहाँ स्थित है? गड़ासरू झील कहाँ स्थित है? शिमला, कांगड़ा, चंबा, मंडी। गड़ासरू झील कहाँ पे स्थित है? तो ये आपके चंबा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। चुरा एक जगह है चंबा में, वहाँ पे ये स्थित है। कौन सी झील? गड़ासरू। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के किस राजा को औरंगजेब ने छत्रपति का खिताब दिया था? तो यहाँ से आपको बताना है कि जो हिमाचल प्रदेश के राजा को, किस राजा को औरंगजेब ने छत्रपति का खिताब दिया था। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। अगर अजबर सेन की बात करें तो अजबर सेन कहाँ के राजा थे? मंडी के। साहिल बर्मन कहाँ के थे? चंबा के। संसार चंद कहाँ का राजा था? कांगड़ा का। और केहरि सिंह कहाँ का राजा था? शिमला। तो किस राजा को औरंगजेब ने छत्रपति का खिताब दिया था? तो A option is right, Kehari Singh को औरंगजेब ने छत्रपति का खिताब दिया था। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe जरूर कर लें। पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऑनलाइन टेस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। 15 जुलाई और 22 जुलाई के जो भी आपके गिरिराज साप्ताहिक आती है उसका इकट्ठा ही आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और साथ में इसका ऑनलाइन टेस्ट का लिंक भी दिया जाएगा ताकि आप एग्जाम से पहले अपना evaluation कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।